बिजली गिरने से दो की मौत राच्वन जिले में शुक्रवार को हुई बारिस के साथ मौत बनकर गिरी आकाशी बिजली ने दो जिन्दिकिया छीन ली पतने के सामने पती की मौत देकर वहब बेसुत हो गई इसके बाद रागीरों ने दोनों मृतकों को एमुलेंस से आर के राजगी जिकित साले पहुचाया जहां पर पोस्ट माटम किया गया खुमारिया तसिल के खंडेल खेतर के पास दो पर में बारिस शुरू हुई तो सडक किनारे एक डाबे के लोहे के पत्रे के निचे उधेपूर जिले के दो पती पतनी और खंडेल का एक व्यक्ति बारिस से बचने के लिए उसके निचे खड़े थे तभी मौत बनकर गिरी आकाशी विजली ने दो लोगों की जान ले ली डाकडा सराडा उधेपूर निवासी कांतिलाल डोली पुत्र नकजी और खंडेल निवासी कालूराम पुत्र किशनलाल की मौके पर ही मौत हो गई कांतिलाल और उसकी पत्नी कुवारिया में किसी काम से आये थे वहां काम करने के बाद वापस अपने गाउं लोट रहे थे तभी रास्ते में बारिस चुरू ही तो इससे बचने के लिए डाबे के नीचे जाकर खड़े रहे तभी पत्नी से दो कदम दूर खड़े पत्ती प पर मौत बनकर गीरी आकाशी विजली ने जान ले ली यह मंजर देखकर पत्नी के पेरों तरे जमीन खिसक गई जैसे ही विजली गीरी वहां पर हाकार और चीक पुकार मच गई यह सुनकर रहा चलते कुलदीप सिया गोड वहां पर पहुंचे और दोनों मरत्कों को एमुल पर मौक पर पता चला गी मामर बिलने वाला नों बोला गी यह बिजली गर गई है दो जनों पर मौक पर मौक पर मौक पर पहुंचे एमुलेंस गुलाई तुरंद उनको आरके होश्मिटल लेके पहुचे जिसमें एक मरत्क कालू जो खंडेल निवासी है और एक कांती लास्ते में इलाजे दोरान मोथ हो गी आरके होस्पिटल लेके होँचे अभी उनके परिम्हों के सब्सक्राइब लाया है यहां मौक पर मौक पोस्मार्टम की कालवी चाहिए आमेट शहर में बाजार बंद रख कर वेपारियों के साथ लोगों ने SDM को सोफा ग्या पन को फासी की सजा दिलाने की मांग को लेकर मुख्य मंत्री राज्य पाल वर राष्ट पती के नाम SDM को ग्यापन दिये गए SDM निशा सारान को ग्यापन देते हुए गटना को लेकर आग्रोस जताया साथी सोचल मेडिया पर घलत तिपनी करने वालों पर भी सक्त कारवाई की मांग की मलसोनी, पाशत प्रकाश घटिक, मांगी लाल रेबारी, पंकच टेलर, सुरेंद सिंग पवार आधी मोजूद थे